किसान आंदोलन और कृषि कानून पर सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद भी किसानों का आंदोलन जारी है। इस मुद्दे पर हमारे सहयोगी प्रभाकर कुमार ने आम आदमी पार्टी के नेता और राज्यसभा सांसद एनडी गुप्ता से खास बातचीत की है। आइए सुनते हैं।
किसानों का आंदोलन सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद भी जारी है। दो दिनों का जो मोहलत एक तरह से दो कमेटी बनाकर कहा गया था कि वो पूरे मामले को देखेंगे, लेकिन अभी तक किसानों का कहना है कि उन्हें कुछ भी नहीं मिला है। जब तक वो बिल वापस नहीं होती है तब तक उनका आंदोलन जारी रहेगा। इस पर बातचीत करने के लिए राज्यसभा सांसद एनडी गुप्ता साहब हैं। गुप्ता साहब, सुप्रीम कोर्ट का फैसला आया, केंद्र सरकार को एक तरह का झटका दिया, एक कमेटी का गठन किया गया, लेकिन किसान अभी भी आज पचासवां दिन है, उनका आंदोलन जारी, कैसे रास्ता निकलेगा?
देखिए, केंद्र सरकार को कोई झटका नहीं है इससे, ठीक है, उन्होंने स्टे लगा दिया है और एक कमेटी बनाई, लेकिन हमें ये भी ध्यान में रखने की बात है, जो चार मेंबर कमेटी के बने हैं, चारों ही किसी न किसी रूप में इन बिलों के पक्ष धर रहे हैं और इन बिलों के कहा है कि ये बिल सही है और इसमें किसी प्रकार का संशोधन की जरूरत नहीं है। जिन आदमियों के ऐसे विचार रहे हों, जो पब्लिक में डोमेन में उन्होंने ऐसी बातें कही हों, उन पर कैसे किसान विश्वास कर लेगा कि वो किसान के हक की बात करेंगे। किसान जो है वो कहते हैं कि हम सुप्रीम कोर्ट गए ही नहीं, तो इसलिए हमें तो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट से हमें कोई लेना देना नहीं है। हमें तो सरकार ये बताए कि तीनों बिल वापस कब ले रही है और एमएसपी को कानूनी जामा कब पहना रही है। उससे कम में किसान कोई भी बात करने के लिए तैयार नहीं है और कमेटी जो फॉर्म हुई है उसको वो कोई मान्यता नहीं दे रहे हैं, ना उसके साथ समक्ष जो है आ, किसी बात का आएंगे ना अपनी बात रखेंगे।